हम सभी जानते हैं कि साबुन हमारे दैनिक जीवन में स्वच्छता के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज हम Vibhinn Sabuno ke namunon ki fenank shamta की तुलना करने जा रहे हैं। आपने देखा ही होगा कि जब भी साबुन को जल के साथ हिलाया जाता है तो झाग उत्पन्न होता है। अलग-अलग साबुनों की फेनन क्षमता अलग-अलग होती है। आज एक प्रयोग के माध्यम से इसे देखते हैं। आवश्यक सामग्री एवं उपकरण है तीन साबुनों के नमूने प्रति एक ग्राम, एक आसुत जल भरा बीकर, परख नली स्टैंड, तीन परख नलियां जिनके ऊपर तीन कॉर्क लगे हुए हैं, तीन बीकर 100 मिलीलीटर, एक मापक सिलेंडर 25 मिलीलीटर, एक कीप, तीन मापक सिलेंडर प्रति 10 मिलीलीटर, कांच की छड़, एक त्रिपाद स्टैंड, तार की जाली, बर्नर और लाइटर, मार्कर पेन और एक मापक स्केल। अब हम प्रयोग शुरू करते हैं। सबसे पहले मापक सिलेंडर से 20 मिलीलीटर आसुत जल बीकर ए में लेते हैं। इसमें एक ग्राम ए साबुन का नमूना डालकर कांच की छड़ से तब तक हिलाते हैं जब तक कि ये पूरा घुल नहीं जाए। इसके घोलने की क्रिया को तेज करने के लिए हम इसे गर्म कर रहे हैं। हम देख रहे हैं कि ए साबुन का नमूना पूरी तरह से घुल गया है और साबुन के नमूने ए का विलयन तैयार हो गया है।
इसी प्रकार हमने साबुन बी और सी के नमूने का विलयन तैयार किया है। आइए अब इन तीनों साबुनों के विलयन से एक एक करके इनकी फैनन क्षमता की जाँच करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मापक सिलेंडर ए से पाँच मिलीलीटर आसुत जल लेते हैं। अब परख नली ए में मापक सिलेंडर से पाँच मिलीलीटर आसुत जल लेते हैं। अब एक मिलीलीटर साबुन ए का विलयन मापक सिलेंडर से परख नली ए में डालते हैं।
थोड़ा नीचे नीचे। नीचे। नीचे।
इसे परख नली ए में डालते हैं। अब परख नली ए में भरे साबुन विलयन की प्रारंभिक ऊंचाई मार्कर की सहायता से चिन्हित करते हैं। परख नली ए के मुँह पर कॉर्क रख के इसे 10 बार ऊपर नीचे हिलाते हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। हम देख रहे हैं परख नली ए में झाग उत्पन्न हो गई है। अब परख नली ए में मार्कर की सहायता से झाग की ऊपरी सतह चिन्हित करते हैं। अब मापक स्केल से परख नली ए में उत्पन्न हुई झाग की परत की ऊंचाई मापते हैं। यह छः दशमलव चार सेंटीमीटर है।
इसी प्रकार हम परख नली बी में साबुन विलयन बी डालकर यह प्रक्रिया दोहराते हैं और इससे उत्पन्न हुई झाग की ऊंचाई मापते हैं। अब परख नली बी में उत्पन्न हुई झाग की परत की ऊंचाई मापक स्केल से मापते हैं। यह तीन दशमलव दो सेंटीमीटर है। अब परख नली सी में मापक सिलेंडर से पाँच मिलीलीटर आसुत जल लेते हैं। अब मापक सिलेंडर से एक मिलीलीटर साबुन सी का विलयन परख नली सी में लेते हैं। परख नली सी में भरे साबुन विलयन की प्रारंभिक ऊंचाई मार्कर की सहायता से चिन्हित करते हैं। अब परख नली सी के मुंह पर कॉर्क रखकर इससे भी पहले ही की तरह दस बार ऊपर नीचे हिलाते हैं। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस।
हम देख रहे हैं परख नली सी में भी झाग उत्पन्न हो गई है। तत्काल मार्कर की सहायता से झाग की ऊपरी सतह चिन्हित करते हैं। अब मापक स्केल से परख नली सी में उत्पन्न हुई झाग की ऊंचाई की परत मापते हैं। यह चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। हम देख सकते हैं कि अलग-अलग साबुनों द्वारा उत्पन्न झाग की ऊंचाई भिन्न है। ए प्रतिदर्श में छः दशमलव चार सेंटीमीटर, बी प्रतिदर्श में तीन दशमलव दो सेंटीमीटर और सी प्रतिदर्श में चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। ऐसा माना जाता है कि अच्छे साबुन की फैनन क्षमता अधिक होती है। इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि दिए गए साबुनों के नमूनों में से ए प्रतिदर्श सबसे अच्छा है, क्योंकि इसकी फैनन क्षमता सबसे अधिक है। साथियों, इस प्रयोग को करते हुए हमें कुछ विशेष सावधानियां रखनी चाहिए, जैसे कि प्रत्येक साबुन के नमूने के लिए आसुत जल का ही प्रयोग करें, क्योंकि साबुन कठोर जल में झाग नहीं देते। सभी विलयनों में साबुन की मात्रा समान होनी चाहिए। प्रत्येक साबुन में मिलाए गए आसुत जल की मात्रा भी समान होनी चाहिए। सब परख नलियां समान व्यास वाली होनी चाहिए। प्रत्येक विलयन को एक ही प्रकार से समान बार हिलाना चाहिए। झाग बनते ही तत्काल उसकी ऊंचाई चिन्हित करनी चाहिए। साबुन विलयन बनाने के लिए गर्म करते समय तार की जाली का प्रयोग अवश्य करना चाहिए।